हेलो फ्रेंड्स आप सबका एक पर फिर से हमारे यूटूब चैनल बुली होली वल्ड पर स्वागत है यहां आप जान सकते हैं अपने फेवरेट सेलिबरिटी की लाइप स्टाइल के बारे में और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं केके गोस्वामी के बारे में कैसी रही है उनकी लाइप स्टोरी उनकी लाइप स्टाइल बाइगरफी और रियल लाइप से जुड़ी सारी बाते आपको इस वीडियो में बताएंगे तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना दोस्तो केके को स्वामी एक शोर्ट हाइट के इंडिन टेलिविजिन एंड फिल्म एक्टर है जो ज़ादातर सीरियल्स, बॉलिवूड मूवीज और भोचपुरी फिल्म्स में दिखे हैं एटीज और नाइटीज के बच्चों में ये काफे पॉपुलर भी है इन्हें पैचान मिली थी अपने कैक्टर गबरू से जो इन्होंने होरर सीरीज फिर कोई है में किया था इसके अलावा ये सब टीविज सीरियल गुटरगू में भी काम कर चुके हैं केके कोख स्वामी ने भोचपुरी मूवी बगल वाली जानमराली में भी काम किया है अब केके कोख स्वामी की पर्सनल लाइब से जुड़ी कुछ खास बाते आपको बताते हैं दोस्तों इनका जन्म हुआ था देन सिदंबर 1973 को मुझफरपुर बिहार में और साल 2020 के हिसाब से यह 47 एर्ज के हो चुकी है इनकी वाइफ का नाम है पिंकु कोख स्वामी और इनके दो बच्चे भी हैं जिनके पिक्चर्स आप स्क्रीन पर देख रही है केके कोख स्वामी की हाइट है 91 सेंटीमेटर यानि करीब 3 फिट लेकिन इनकी वाइफ पिंकु कोख स्वामी की हाइट है 5 फिट इनकी स्यादी से जुड़ी सारे जानकरी हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे फिलाल बात करते हैं केके कोख स्वामी के चायल लोड़की दोस्तों जब केके स्वामी 10 से 12 साल के थे तो सरकस वालों को इनका पता चला और वो इनके घर तक पहुंच गए और इनके फादर से इनको सरकस के लिए काम करने के बात कही साथ ही इनके लिए इनके फादर को 50 अजार रुपे भी देने को तयार थे लेकिन इनके फादर ने उनको मना कर दिया बच्पन से क्यके गोश्वामी को अपने पडोसी, इस्तेदार, क्लासमेट, स्कूलमेट, सबसके ताने सुने पड़ते थे लेकिन इनके पेरेंट्स ने हमेशा इनको सपोर्ट किया और इनकी स्ट्रेंथ बने अब इनकी साधी से जुड़ी बाते आपको पताते हैं दोस्तों पहले बच्पन में शादिया तैय कर देते थे और ऐसा ही हुआ था क्यके गोश्वामी और पिंकु गोश्वामी के साथ लेकिन जब बाद में इनके ससरार वालों को पता चला इनकी हाइट छोटी रह गई है तो उन्होंने शादि करने से मना कर दिया लेकिन इनकी वाइफ पिंकु गोश्वामी इस बात पर अड़ी रही और उन्होंने कहा कि मैं मन ही मन केके गोश्वामी को पती मान चुकी हूँ और उनी से शादि करूंगी और फिर एक मन्दिर में इनकी शादि हुई और आज इनके दो बच्चे भी हैं अब केके कोश्वामी के केरियर से जुड़ी कुछ बाते आपको पताते हैं केके कोश्वामी मीरा रोड मुंबई में एक फ्लैट में रहते हैं और इनका मुजफरपूर में एक फोटो स्टूडियो भी है इन्होंने अपने एक्टिंग केरियर की शरवात की थी बी ग्रेड बोलिवुड मोवी कासिम से उसके बाद 1997 में इन्होंने अंटस्ट फिल्म की और 1999 में लावारिस इसके साथ साथ इन्होंने काफी मोविज में काम किया जैसे बे नाम, जखमी, शेरने, भोतंकल और और बी काफी सारी केके कोश्वामी ने काफी सारी टेलिवीजन सीरिल्स में कोमेडी रोल्स भी किये हैं इन्होंने जुनियर जी, गुटरगू, पप्पु महराज, सोनी टेवी सी आईडी, फिर कोई है, शक्तिमान और भाबी जी घर पर हैं जैसे टेवी सीरिल में काम किया है और इसके अलावा भी ये काफी सारे कोमेडी रोल्स कर चुके हैं दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप केके कोश्वामी के फैन हैं तो वीडियो करते लाइक और साथ ही हमारे चैनल को कर ले सब्सक्राइब ताकि हमारे चैनल पर आने वाले वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे